Okay guys welcome to channel once again this is WC so आज अपन वीकली टॉपिक्स का डिस्कशन करेंगे और पॉलिसी बाज़ार का डिटेल डिस्कशन भी करेंगे कि उसमें कितनी दम है, क्या वो डबल वबल हो सकता है या फिर किस तरीके के रिटर्न उसमें एक्सपेक्ट करने चाहिए, एंट्री कब लेनी चाहिए, इस तरीके से पूरा डिटेल डिटेल करेंगे और फाइनेंशियल भी डिस्कस करेंगे किस तरीके से रिजल्ट्स आए और क्या इसमें होल्डिंग्स का पैटर्न क्या चल रहा है, सारी चीज़ें देखेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अपन स्टॉक्स देख लेते हैं जो अपने वीकली के टॉपिक्स रहेंगे या फिर नेक्स्ट वीक अपने फोकस में रहना चाहिए। दो से तीन या चार परसेंट तक का SL, six to eight to ten या ट्वेल्व परसेंट तक के टारगेट के लिए बुक करेंगे। ओके सो चलिए शुरू करते हैं। पहला स्टॉक रहेगा जायडस लाइफ साइंस। इसको मैंने सबसे पहले ऑलमोस्ट आपको यहाँ पे दिया था फोर हंड्रेड के आसपास, थ्री नाइन्टी के आसपास। उसके बाद से कभी ये इस लेवल के नीचे आया ही नहीं है और धीरे धीरे करके ऊपर ही जाता रहा है। सो ठीक है, अच्छा है, अभी भी ऑलमोस्ट फोकस में रह सकता है। अगर कभी फोर सिक्सटी के आसपास मिल जाता है तब भी फोकस में डाल सकते हैं, अदरवाइज ये लेवल जिसने हिट किया है दो बार, अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है जो कि होता है फोर एट्टी का लेवल, इसके ऊपर अगर सस्टेन करता है तो ऑलमोस्ट फोर सिक्सटी के आसपास के असर डाल सकते हैं या इसके थोड़ा सा नीचे, और टारगेट ऑलमोस्ट बनाएंगे एट टू टेन परसेंट के स्विंग के लिए। अगर फोर सिक्सटी के आसपास मिलता है और यहाँ पे कोई फोकस डालता है तो ऐसा होना चाहिए फोर फोर्टी के आसपास, और टारगेट पहले यहाँ तक के इसके ऊपर फिर और भी ऊपर जा सकता है। ओके, तो इसको फोकस में रख सकते हैं। अच्छा चल रहा है स्टॉक, अभी भी फोकस में रहना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं कि अभी इसमें स्ट्रेंथ नहीं, अभी भी इसमें स्ट्रेंथ है और आगे आने वाले समय में और भी अच्छा कर सकता है। ओके, सो नेक्स्ट स्टॉक जो अपने फोकस में रहना चाहिए वो रहेगा अपना A U bank. A U bank is looking good. अगर यहाँ पे देखने जाएंगे तो यहाँ पे ये थोड़ा सा बेस बना के नीचे आया, फिर यहाँ पे इसने हैमर बनाया, फिर इन्वर्टेड हैमर बनाया, फिर हैमर बनाया, फिर इन्वर्टेड हैमर बनाया। उसके बाद इसको इसने एक अच्छी स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ पार किया। उसके बाद फिर से यहाँ पे इसने होल्ड किया और डोजी टाइप बनाई, एंड इसके बाद फिर से ये यहाँ पे इसको निकालने की कोशिश कर रहा है। सो सिक्स टू फाइव से लेके सिक्स टू सिक्स के ऊपर अगर ये सस्टेन करता है, सिक्स टू फाइव से लेके सिक्स टू सिक्स के ऊपर सस्टेन करता है, देन पहले ये सिक्स फिफ्टी से लेके सिक्स सिक्सटी तक जाएगा, छः सौ पचास से लेके छः सौ साठ तक सबसे पहले जाने का ट्राई करेगा। उसके ऊपर फिर सिक्स एट्टी से लेके सिक्स नाइन्टी तक जाने का ट्राई करेगा। वो छः सौ अस्सी से लेके छः सौ नब्बे तक का जाने का ट्राई करेगा। पहले छः सौ पचास से छः सौ साठ, उसके ऊपर छः सौ अस्सी, छः सौ नब्बे से लेके सात सौ तक जाने का ट्राई करेगा। एस एल ऑलमोस्ट यहाँ पे कहीं अपना होना चाहिए। अगर छः सौ पच्चीस से छोटा एस एल डालना है और बड़ा थोड़ा सा एस एल डाल सकता है कोई, तो ऑलमोस्ट फिर इस लेवल के नीचे अपना एस एल कहीं होना चाहिए। ओके, सो दो एस एल इसमें काम कर सकते हैं, अग्रेसिव एस एल इसके नीचे होना चाहिए और इसके अलावा फिर ऑलमोस्ट यहाँ पे कहीं एस एल इसमें लग सकता है। ओके, सो छः सौ पच्चीस से छः सौ छब्बीस के ऊपर इसको फोकस में डाल सकते हैं। ओके, मार्क्सन्स फार्मा लास्ट वीक भी मैंने आपको बताया था कि ये नीचे आता है, सो ऑलमोस्ट सिक्सटी फोर से सिक्सटी सिक्स इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा। ऑलमोस्ट सिक्सटी फाइव के आसपास आया, वहाँ से बाउंस किया और सिक्सटी नाइन तक गया। सो अभी भी ये सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव जीरो से लेके छः सौ सिक्सटी नाइन पॉइंट फाइव जीरो से लेके सेवेंटी के ऊपर अगर तीस मिनट से लेके बना और सस्टेन करता है देन इसको फोकस में डाल सकते हैं। और पहला टारगेट ऑलमोस्ट सेवेंटी टू, उसके ऊपर फिर सेवेंटी सिक्स से लेके सेवेंटी एट तक के टारगेट इसमें बना सकते हैं। टू, दो से ढाई रुपये का एसएल इसमें नीडेड रहेगा, इससे ज़्यादा के एसएल की जिसमें ज़रूरत पड़ेगी नहीं। ओके, दो से ढाई रुपये का SL almost and target almost बनाएंगे six to eight to ten percent तक के। ओके, सो मार्क्सस फार्मा अभी भी फोकस में रह सकता है और नेक्स्ट स्टॉक जो रहेगा वो रहेगा अपना R H I M. So R H I M थोड़ा सा गिरा हुआ स्टॉक है, लेकिन यहाँ से थोड़ा सा ऑलमोस्ट बेस बनाने की कोशिश कर रहा है। यहाँ से गैप डाउन हो गया था और उनसे यहाँ पर डोजी बनाई इसने, फिर इसको थोड़े ऊपर, इसके ऊपर ही सस्टेन किया, देन फिर अच्छी कैंडल से इसको पार किया, फिर तीन दिन होल्ड ले रहा है, फिर से निकलने का ट्राई कर रहा है। तो अच्छा स्टॉक अभी मतलब एज ए टेक्निकल पर्पज़ अच्छा लग रहा है। सो अगर ये कभी भी अपन को ऑलमोस्ट सिक्स एट्टी के ऊपर सस्टेन करता हुआ मिल जाता है, ऑलमोस्ट सिक्स एट्टी के ऊपर अगर सस्टेन करता हुआ मिल जाता है, जो कि ये लेवल होगा, देन फिर इसके टारगेट बन जाएंगे ऑलमोस्ट। पहला टारगेट ऑलमोस्ट सेवन ट्वेंटी से लेके सेवन सेवेंटी तक के टारगेट बना सकते हैं, पहला सेवन ट्वेंटी और उसके ऊपर फिर सेवन सेवेंटी तक ये जाने का ट्राई कर सकता है। ओके, सो एस एल एरिया रहेगा सिक्स फोर्टी के आसपास, ऑलमोस्ट यहाँ कहीं इसका एस एल डाल लेंगे। अगर छः सौ अस्सी के ऊपर सस्टेन करता है देन और फिर टारगेट सात सौ बीस से लेकर सात सौ सत्तर तक के बना सकते हैं। So R H I M is looking good for few upcoming days. So अच्छा लग रहा है ये स्टॉक। देखो एल एन टी फाइनेंस क्या है, नीचे से ट्रेंड लाइन जा रही थी, यहाँ पे इसने परफेक्ट सपोर्ट लिया, बाउंस किया, फिर होल्ड किया, फिर से निकल रहा है। सो पहला टारगेट अपन यहाँ तक का बनाएंगे, इसमें ऑलमोस्ट 91.50 से लेकर 91.50 से लेकर 92 के ऊपर अगर ये सस्टेन करता है देन ऑलमोस्ट पहला टारगेट 95 से लेकर 96 और उसके ऊपर निकलता है फिर 100 तक के इसमें टारगेट बनाए जा सकते हैं। सो अच्छा लग रहा है अभी ऑलमोस्ट सेवन टू एट टू टेन परसेंट तक के स्विंग इसमें मिल सकते हैं। ऑलमोस्ट हंड्रेड तक जाता है तो टेन परसेंट स्विंग हो जाएंगे और अगर पहले 96 तक जाता है तो ऑलमोस्ट फाइव टू सिक्स परसेंट के स्विंग इसमें हो जाएंगे। सो 91.50 से लेकर 92 के ऊपर एल एन टी फाइनेंस को सस्टेन करता है देन इसको फोकस में डाल सकते हैं। ऐसे एरिया रहेगा 88 से लेकर 89 के आसपास और टारगेट पहला 96 और उसके ऊपर 99 से लेकर 100 तक के टारगेट इसमें बनाए जा सकते हैं। एल एन टी फाइनेंस आने आने वाले वीक में अच्छा कर सकता है तो इसको फोकस में डाल सकते हैं। रेन इंडस्ट्रीज़ देखो लगातार गिर रहा था, ये ये स्टॉक काफ़ी गिरा हुआ स्टॉक था, लेकिन फिर ये ऑलमोस्ट यहाँ पे इसने डोजी बनाई, फिर एक बहुत ही बड़ी अच्छी कैंडल बनाई इसने, उसके बाद फिर दो दिन होल्ड हॉल्ट लड़ रहा है। सो अगर ये फिर से निकलता है इसके ऊपर 165 से लेके 166 के ऊपर अगर सस्टेन करता है, 165 से लेके 166 के ऊपर सस्टेन करता है देन ऑलमोस्ट 160 के आसपास का एसएल लगा के इसमें राइड कर सकते हैं फॉर द टारगेट ऑफ पहला होगा 172, ऑलमोस्ट सेकंड टारगेट 175 एंड 175 के ऊपर क्लोज करता है then next six to eight percent के लिए फोकस में आ जाएगा, लेकिन पहले एक सौ बहत्तर से लेकर एक सौ पचहत्तर टारगेट, एक सौ पचहत्तर तक के टारगेट बनाए जा सकते हैं। So Rain industry is looking good as of now, लेकिन स्ट्रिक्ट एसएल लगेगा इसमें, इसके ऊपर सस्टेन करता है तभी एंट्री बनेगी और ऑलमोस्ट एसएल इसके नीचे या फिर 160 के आसपास का एसएल इसमें लगाया जा सकता है। ओके, सो ठीक लग रहा है, अभी थोड़ा सा रिकवर करने की कोशिश कर रहा है तो रेन इंडस्ट्री पर नज़र रह सकती है। नेक्स्ट और आएगा B D L. So B D L देखो अप ट्रेंड के बाद इसने थोड़ा सा वहीं पे उसी लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है। सो देखो ऊपर से ट्रेंड लाइन आ रही है, अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है देन उसको फोकस में डाल सकते हैं, जो कि लेवल होता है नाइन एट्टी।
लेवल होता है 980, 980 के ऊपर सस्टेन करता है देन इसको फोकस में डाल सकते हैं और almost target eight to ten percent में स्विंग बना सकते हैं। अगर नीचे मिलता है और नीचे कहाँ तक मिलता है, ऑलमोस्ट 900 के आसपास आसपास तक, जो कि ये लेवल हो जाता है अपने 900 के आसपास अगर मिल जाता है। अगर ऊपर नहीं जाता है पहले और नीचे आता है तो 900 के आसपास फोकस में रह सकता है। और टारगेट ऑलमोस्ट वही बनाई पहले ऑलमोस्ट 980 तक के, उसके ऊपर अगर सस्टेन करता है देन आने वाले समय में अच्छा मोमेंटम कर सकता है। तो बीडीएल को फोकस में रख सकते हैं, नीचे 900 के आसपास और ऊपर 980 के आसपास। Okay, so BDL is looking good for buying purpose, so अच्छा स्टॉक लग रहा है अभी के लिए। नेक्स्ट स्टॉक रहेगा हिंदुस्तान कॉपर। तो Hindustan copper is also looking good. Hindustan copper is like, इसने भी वही सेम पैटर्न ज़्यादातर आज के समय में चल रहा है, नीचे गिर रहे थे, फिर डोजी बनाई, फिर इसके ऊपर सस्टेन किया, दो दिन होल्ड किया, अब फिर निकल सकता है। तो हिंद कॉपर किस तरीके से फोकस में डाल सकते हैं, 105 के ऊपर अगर ये सस्टेन करता है, 105 के ऊपर सस्टेन करता है देन फिर थ्री टू फोर रुपीज़ का इसमें एसएल डालेंगे पहले, थ्री टू फोर रुपीज़ का एसएल, और टारगेट पहला बनाएंगे one one zero, one one two और वन वन फाइव तक के टारगेट इसमें बना सकते हैं। तीन से चार रुपये का एसएल, एक सौ पाँच के ऊपर सस्टेन करेगा तभी फोकस में डालना है। पहला टारगेट ऑलमोस्ट यहाँ तक बनाएंगे, उसके ऊपर फिर ये ऑलमोस्ट एक से पंद्रह तक जाने का ट्राई करेगा। एक सौ दस, एक सौ बारह, एक सौ पंद्रह तक के टारगेट बनाए जा सकते हैं। एक सौ पाँच के ऊपर सस्टेन करता है तब तीन से चार रुपये का एसएल इसमें रिक्वायर्ड रहेगा। ओके, नेक्स्ट स्टॉक रहेगा वो रहेगा अपना ऑलमोस्ट पीवी फिनटेक। देखो पीवी फिनटेक्स मैं बता रहा हूँ, पूरा एनालिसिस देता हूँ उसका। जैसे मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट सबसे पहले इक्विटास स्मॉल फाइनेंस मैंने आप मैंने आपको यहाँ पे दिए थे 58 के आसपास। यहाँ पे ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट तीन वीक हो गए होंगे इसको, जहाँ पे मैंने इसको फोकस में डाला था आपके। यहाँ पे देखो मैंने तीन वीक पहले डाला था, यहाँ ना जब ये ऑलमोस्ट 57 टू 58 के आसपास था, वहाँ से ऑलमोस्ट 25-30 परसेंट ऊपर है। सो अभी इसको ट्रेल कर सकते हैं 69 एग्रेसिव के आसपास, एग्रेसिव ऐसे ले रहे 69 का होगा, बिकॉज ये लेवल इसका प्रॉफिट बुकिंग एरिया आ रहा है इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का। सो थोड़ा सा पहली बार ये एरिया हिट कर रहा है 77 से लेकर 78 या 80 तक का एरिया इसका प्रॉफिट बुकिंग एरिया रहेगा। अगर फिर नीचे मिलता है कभी 65 66 के आसपास तब फोकस में डाल सकते हैं, ऊपर कोई एंट्री होगी नहीं। और ये अगर कोई प्रॉफिट बुक करना चाहता है तो यहाँ पर प्रॉफिट भी बुक कर सकता है। ओके, कोई लंबा ऐड करना चाहता है तो अलग बात है, लेकिन अगर प्रॉफिट बुकिंग एरिया भी रहता है ये, क्योंकि ये पहले टाइम ये हिट कर रहा है, अगर यहाँ से प्रॉफिट थोड़ा सा बुक करना चाहे तो कर सकते हैं और almost fifty sixty percent profit book कर सकते हैं और आधा फिर ऑलमोस्ट ट्रेल कर सकते हैं 67 से 66 के आसपास सेफ एरिया रहेगा और उसके ऊपर से सिक्स सेवेंटी तक कोई करना चाहे तो अग्रेसिव एरिया रहेगा। ओके, सो ये स्टॉक के बारे में थोड़ा मुझे बताना था। अभी देख लेते हैं पीवी फिनटेक। सो पीवी फिनटेक में पहले, अ, इसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स डिस्कस कर लेते हैं। सो अगर पीवी फिनटेक के रेवेन्यू की बात करें तो दिसंबर 2020 में ऑलमोस्ट दिसंबर 2020 में 230 करोड़ से बढ़ता हुआ रेवेन्यू इनका जो कि अब पहुँच गया है। ये देखो दिसंबर 2020, दिसंबर 2021 400 करोड़ और अभी इनका जो बढ़ के पहुँचा है वो 680 करोड़ के आसपास पहुँच गया है। तो कि अच्छा है, रेवेन्यू लगातार बढ़ रहा है, जो कि एक पॉजिटिव साइन होता है। लेकिन जो कंपनी की दिक्कत क्या थी, एबिटा माइनस में चल रहा था, माइनस तीन, उसके बाद दस करोड़ प्रॉफिट ऑलमोस्ट मतलब रिकवर कर रहा है ठीक ठीक करके, तो अच्छा है, मतलब रिकवरी साइन दे रहा है एबिटा, इसलिए पॉजिटिव हो जाता है कंपनी के लिए। एबिटा में पहले माइनस में चल रहा था, अब दस फिर प्लस सत्रह, ओके। सो अच्छी बात है जो कि पॉजिटिव में आ रहा है एबिटा, ये अच्छी बात होती है। इसके अलावा अगर देखने जाएंगे सो नेट इनकम कुछ नहीं थी, माइनस में उन्नीस करोड़ थी इससे पहले, दिसंबर दो हज़ार माइनस में तीन सौ करोड़। इसके अलावा फिर अभी ये घट के ऑलमोस्ट माइनस सतासी करोड़ रह गई है। तो ये भी एक अच्छा पॉइंट हो जाता है जो कि नेट इनकम है, मतलब जो पहले लॉस में था, जैसे माइनस तीन सौ करोड़ का लॉस था दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, अभी जो घटते रहते माइनस सतासी करोड़ का लॉस रह गया कंपनी के। तो ये एक अच्छा पॉइंट हो जाता है जो कि लॉस भी कंपनी लगातार घटा रही है। ईपीएस के टर्म्स में देखने जाएंगे तो माइनस सात करोड़ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, उससे घटता हुआ अभी minus one point nine six पे आ गया। तो ईपीएस भी कंपनी की स्ट्रॉन्ग होती जा रही है धीरे धीरे, माइनस सेवन से लेके minus one point nine six के आसपास हो गई। तो ये भी एक पॉजिटिव साइन होता है। तो रेवेन्यू कंपनी का बढ़ के आ रहा है, एबिटा के मार्जिन, एबिटा थोड़ा सा कंपनी का मतलब बढ़ता हुआ आ रहा है, जो कि एक अच्छा पॉइंट हो जाता है। नेट इनकम कंपनी लॉस कर रही थी लगातार, तो उसमें कंपनी कमी कर रही है। ईपीएस कंपनी की सुधार सुधार रही है, माइनस सेवन से almost minus one point nine six तक आ गई है, तो ये पॉजिटिव हो जाता है। अभी क्या रहेगा इंपॉर्टेंट इस कंपनी के लिए, चलो बताता हूँ, लेकिन पहले इसकी फाइनेंशियल होल्डिंग भी डिस्कस कर लेते हैं किस तरीके से अभी इसमें चल रही है। ओके, सो जो होल्डिंग्स की बात करेंगे तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं ऑलमोस्ट प्रमोटर की होल्डिंग इसमें नहीं है, म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग बढ़ के आई है four point six eight percent से eight point zero six percent, ये एक पॉजिटिव हो जाता है। सितंबर 2022 में eight four point six eight थी, अभी एट पॉइंट जीरो सिक्स हो रही है, तो ये अच्छा पॉइंट है। और इसके अलावा जो पॉइंट रहेगा वो रहेगा अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन, जो कि यहाँ पे कम हो रहे थे लगातार, लेकिन सितंबर 2022 में 5.35 थे, अभी बढ़ते हुए 6.89 परसेंट के आसपास चल रहा है, जो कि अच्छा पॉइंट है और ये भी एक पॉजिटिव हो जाता है कंपनी के लिए। फॉरेन इंस्टीट्यूशन ने काफ़ी बड़ा जंप मारा है इसमें, सितंबर 2022 में 17.91 परसेंट से बढ़ते हुए 47.9 ऑलमोस्ट 48 परसेंट के आसपास बढ़ाई, मतलब डबल से भी ज़्यादा। सो काफ़ी बड़ा जंप है ये। तो एफ आई एस ने काफ़ी ज़्यादा होल्डिंग्स बढ़ाई है और ये स्टॉक बढ़ इसीलिए रहा है क्योंकि रिटेल की होल्डिंग इसमें कम है, बहत्तर परसेंट से सैंतीस परसेंट पे आ गई है। सो रिटेल का पार्टिसिपेशन इसमें ज़्यादा है नहीं, इसलिए ये स्टॉक बढ़ता जा रहा है लगातार। और कभी भी डिप मिलता है तो स्टॉक को फोकस में रख सकते हैं। तो देखो अगर फाइनेंशियल और शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे जाते हैं तो क्या है, कंपनी देखो लॉस तो कर रही है, लेकिन लॉस कम करता जा रहा है धीरे धीरे, ईपीएस बढ़ता जा रहा है और रेवेन्यू भी कंपनी का बढ़ के आ रहा है। तो ये पॉजिटिव साइन होते हैं। तो क्या इससे अपन समझ सकते हैं कि कंपनी का नेक्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर वो अच्छा आता है तो कंपनी आपको ऑलमोस्ट हज़ार के ऊपर भी दिख सकती है। तो अभी कंपनी 600 के आसपास चल रही है, तो अभी कभी डिप पे ऑलमोस्ट अगर यहाँ पे कहीं मिल जाती है जो ऑलमोस्ट होता है 550 के लेवल के आसपास, तो इसको फोकस में रख सकते हैं।
अगर 550 के आसपास मिल जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है। अदरवाइज़ ऊपर के लेवल पे अगर कोई मोमेंटम ट्रेडिंग करना चाहता है तो 600 के आस सिक्स सिक्स हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करती है, वैसे इसको फोकस में डाल सकते हैं, क्योंकि अच्छा यहाँ पे इसने बाउंस दिया, फिर तीन चार दिन होल्ड किया, फिर से इस लेवल को निकाल रही है। तो सिक्स हंड्रेड के ऊपर जैसे ही सस्टेन करती है देन इसमें देखो टारगेट थोड़े से बड़े बनाएँगे और एस एल भी इसमें बड़ा रखेंगे। तो एस और नीचे अगर साढ़े पाँच सौ के आसपास मिल जाती है तो, तो गुड है, बहुत ही अच्छा है। और एस एल एरिया इसका रखेंगे, अगर साढ़े पाँच सौ के आसपास कोई लेता है तो चार सौ अस्सी के आसपास का एस एल एरिया रख सकते हैं इसमें, क्योंकि ये स्विंग के आसपास इसका एस एल होना चाहिए जो कि होता है। और जो बिल्कुल सेफ एस एल होता है वो यहाँ कहीं होगा, लेकिन वो छोड़ देते हैं अपन। यहाँ पे कि इसका एस एल डालेंगे जो कि पचास से साठ पॉइंट का रहेगा। और टारगेट भी इससे बड़े बनाएँगे। टारगेट इसमें किस तरीके से बनाए जा सकते हैं, देखो अगर सिक्स हंड्रेड के ऊपर क्लोज या सस्टेन करता है देन इसमें फोकस पहला टारगेट ही रखेंगे सेवन ट्वेंटी का, सेवन ट्वेंटी का फर्स्ट टारगेट रखेंगे, उसके ऊपर फिर एट हंड्रेड का टारगेट रखेंगे, एट हंड्रेड का, उसके ऊपर फिर nine hundred and then one thousand तक के टारगेट इसमें आने वाले समय में देखे जा सकते हैं। तो ये स्टॉक अभी देखो टेक्निकल टर्म्स में काफ़ी अच्छा लग रहा है, और जो फाइनेंशियल फ्रंट पर देखने जाएँगे तो कंपनी इम्प्रूव कर रही है। सो इम्प्रूव करना है तो कंपनी अच्छा कर रही है, इसका मतलब ये जब इम्प्रूव हो जाएँगे तो अब उनको कंपनी की वैल्यूएशन भी ये नहीं मिलेगी, सिक्स हंड्रेड के आसपास नहीं मिलेगा, ये, ये आपको हज़ार बारह सौ तेरह सौ के आसपास मिलेगा। लेकिन अभी रिस्क लेंगे तो क्या होता है, कभी फाइव फिफ्टी देखो अभी मार्केट थोड़ा वीक था अभी लास्ट वीक भी, तब भी अपन को फाइव फिफ्टी के आसपास मिल गया था। अभी मार्केट फिर से वीक होगा तो फिर से मिल जाएगा कभी ना कभी आपको नीचे। अगर ऊपर लेना है मोमेंटम में तो क्वांटिटी कम रख के लेंगे, अगर मोमेंटम ट्रेडिंग करना है तो देखो अपन लोग कंपनी पे कुछ हस्तक्षेप नहीं कर सकते, अब अपन क्वांटिटी पर रिस्क मैनेज कर सकते हैं। और अपने लेवल्स थोड़े से ऊपर मिल रहा है, अपन को लग रहा है फाइव फिफ्टी इज़ अच्छा लेवल है, लेकिन अपन को ये भी लग रहा है सिक्स हंड्रेड के ऊपर ही मोमेंटम आ सकता है। तो अपन को जैसे सौ रुपये डालने थे तो अभी चालीस रुपये डाल देंगे या तीस रुपये डाल देंगे या पचास रुपये डाल देंगे और वेट करेंगे कि ऊपर जाएगा तो ठीक है, कुछ ना कुछ तो अपन लेके जाएंगे। अगर नीचे आता है फाइव फिफ्टी के आसपास अपन उसको फोकस में डाल सकते हैं, वहाँ पे इसको फोर एट्टी का एस एल के साथ इसमें रेट इसमें ऑलमोस्ट राइड की जा सकती है। तो फाइव फिफ्टी एक अच्छा एरिया रहेगा इसको ऐड ऑन करने का, लेकिन सिक्स हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करता है तब भी इसको फोकस में डाल सकते हैं। टारगेट रखेंगे seven twenty, eight hundred, nine hundred और वन थाउजेंड तक के टारगेट रख सकते हैं। और एस एल एरिया रहेगा इसका फोर एट्टी के आसपास का, ऑलमोस्ट ये एरिया इसका एस एल एरिया रहेगा जो कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। और यहाँ पे इसने काफ़ी बेस बनाया है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से इस कंपनी को होल्ड किया, देन फिर यहाँ से निकला। सो ये स्टॉक में फोकस पे रह, रह सकता है आने वाले समय में। तो Policy Bazaar is looking good for upcoming days और अपकमिंग वीक्स, अपकमिंग मंथ्स के लिए। So okay, so I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा। अगर आप, और ये वीडियो सिर्फ ओनली इन्फॉर्मेशन है एजुकेशन पर्पज़ के लिए, ये कोई इन्वेस्टमेंट आइडिया है, मैं अपनी एजुकेशन आप लोगों को दे रहा हूँ। आप लोगों के नज़र में कोई स्टॉक ढूंढ रहे हो जैसे आप, तो मैं आपको वो स्टॉक्स प्रोवाइड कराऊँ। आप भी अपना एजुकेशन या अपनी रिसर्च कर सकते हो उस पर। आपको अगर अच्छा लगे, इनमें से काफ़ी सारे स्टॉक्स आपको अच्छे नहीं लगेंगे, हो सकता है काफ़ी सारे स्टॉक्स आपको हों आपके पास तो उनमें आपको व्यू मिल जाएगा। इस तरीके से प्लान करते हैं। ये कोई इन्वेस्टमेंट आइडिया टिप नहीं है, आप अपने इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपनी रिसर्च खुद, खुद कर सकते हैं। Okay, so this is the view of this type of stocks. अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, सी यू।